दुनिया में हर इंसान अलग-अलग होता है, लेकिन वो जो है जैसा है उसे वैसा ही स्विकार करना चाहिए, उसे खुद को बदलने की कोशिस नहीं करना चाहिए, ना ही दूसरों को देखके उसे अपने आप में हींता मैसूस करनी चाहिए, क्योंकि भगवान ने सबको अलग बनाया है, संसार का हर एक प्रानी, हर एक इंसान, हर एक चीज, हर एक वस्तो अपने आप में अलग है, इसलिए कभी अपनी बराबरी दूसरों से ना करें, मैं जो हूँ मेरे पास जो है उसमें खुस रहता हूँ, क्योंकि मेरी उंगलिया मुझे सिखाती है, दुनिया में भी भी बराबर कभी नहीं होता, इसलिए हमेशा एक समान रहें, जो है जितना है उसमें खुस रहना चाहिए, आखिर जिंदगी भी यही सिखाती है, कि जारुरत से ज़्यादा रोश्नी आख को अंधा बना देती है, आज की कहानी हमारी एक कववे की है, एक कववा जो की जंगल में रहता था और हमेशा खुस रहता था, उसे किसी बात की कोई परिसानी नहीं थी, वो चुप चाप, मस्ती में अपना, इधर से उधर घूमता रहता था, किसी तरह की परिसानी, किसी तरह की टेंसन भी नहीं लेता था, इसलिए वा बिंदास था, एक दिन वो यहा उसने हंस से कहा कि हंस तुम तो कितनी सुन्दर हो कितनी खुबसूरत हो तब हंस कहती है अरे मैं कहां खुबसूरत हो मुझसे खुबसूरत हो कबूतर है जरा उसे जाकर देखो कबूतर को देखता है देखकर हैरान रह जाता है उससे भी पूछता है अरे कबुतर तुम तो बहुत ही प्यारे लग रहे हो, बहुत ही सुन्दर दिख रहे हो, कितनी सुन्दर ता, उसे तुम्हें कितना अच्छा लगता होगा, तो कबुतर कहता है कि मैं कहां हूँ, मुझसे भी ज्यादा खुब सुरत, तो तोता है, जरा उसे जाके देखो, मेर पुरा सरीर उसका हरे रंग का और गले में लाल रंग का फीदा और होट भी लाल-लाल कितना प्यारा लगता है को वह उसे भी जाकर देखता है उसे दाज जाकर वो भी अस्चरे में पजाता है सचमी तोता तो बहुत सुन्दर है तोते से उसने कहा कि अरे तोता तुम तो बहुत सुन्दर लग रहे हुआ तुम्हे तो बड़ा मज़ाता होगा तुम्हें अपनी सुन्दरता पे बहुत अच्छा लगता होगा तो दोते ने कहा मैं कहा सुन्दर हूँ मुझसे भी सुन्दर दूसरा कोई है तो कवा पोस्त है कौन है वो तो तुम जाकी देखो मौर को कि वो कितना सुन्दर है मैं तो बस एक रंग का हूँ मौर तो कितनी रंगों का होता है उसकी सुन्दरता के आगे कुछ भी नहीं कवा मौर के पास जाता है ढूनता ढूनता मौर तक पहुंचता है मौर एक पिंजरे में कैद रहता है तो वो वहां जाता है मौर से पुस्ता है अरे वामूर, तुम तो सच में लाजवाब हो, बहुत सुंदर हो तो मूर बोलती है, अरे मैं क्या सुंदर हूँ मेरी सुंदरता कोछ छोड़ो ऐसी सुंदरता किस काम की, कि मैं पिंजरे में बन रहो मुझसे तो कहीं अच्छे तुम हो कि कम से कम तुम अपनी उची उरान भर सकते हो अपनी मर्जी की जिन्दगी जी सकते हो मैं तो रंग से सुन्दर हूँ भल तुम तो अपने दिल से सुन्दर हो अपनी मर्जी के सुन्दर हो तुम से सुन्दर तो कोई भी नहीं यह सब सुनकर कोवे को अस्चरे में पढ़ जाता है कि क्या मैं सच में इतना अच्छा हूँ और इसी तरह वो सुनके अपने आप में वो खुस भी होता है कि हाँ ये बात तो सही है मैं अपनी मरजी का हूँ तो दोस्तों ये बात याद रखे हमेशा क्योंकि जिन्दगी में हमेशा सब कुछ आपके मरजी का और आपके नुसार नहीं होता लेकिन आप जो हो जैसे हो जिस तरह के भी हो अपने आपको अपना अच्छा समझो क्योंकि भगवान ने हर एक प्रानी को अपने ठेंग से अलग बनाया है और उसकी एक एहमियत है उमीद करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी एक छोटी सी कहानी लेकिन आपको एक अनोखी सीख देती है कि कभी भी अपने आपको गलत मत समझो या फिर अपने आपको कमजूर मत समझो अपने आपको केला मत समझो अपने आपकी एहमियत को समझो भगवान ने हर एक इनसान को अपने आप में एक अलग पहचान दी है एक अलग बनावट बनाई है और वही उसकी एहमियत है दूसरों की अच्छाई बुराई पर कभी न पढ़े आपको ये कहाने कैसी लगी अपने विचार कमिन बॉक्स पे लिखके जरूर बताएं